हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग क्लास नाइन्थ हिस्ट्री का Chapter 1 पढ़ रहे हैं बच्चों, जिसमें बच्चों हम लोग ये जो चैप्टर है इस इस चैप्टर का ये चौथा पार्ट होगा, ठीक है। इससे पहले तीन जो पार्ट है इस चैप्टर का वो ऑलरेडी अपलोडेड है, तो अगर आपने उस वीडियोज़ को नहीं देखा है तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में चले जाइए मेरे चैनल का, और वहाँ पे क्लास नाइन्थ हिस्ट्री का प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ से आप सभी वीडियोज़ को आसानी से देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो आइए शुरुआत करते हैं और हम लोग देखते हैं। हम लोग को पढ़ना था बच्चों भौगोलिक खोजों के परिणाम, यानी कि हम लोग जाने थे पिछले तीन वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा है कि भौगोलिक खोज क्या होता है, क्या कारण थे कि नए नए भौगोलिक खोज हुए और कौन-कौन से ऐसे कंट्रीज थे जो भौगोलिक खोजों में पार्टिसिपेट किए थे। तो इन सारी चीज़ों के बारे में बच्चों हम लोगों ने पहले देख चुका है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि भौगोलिक खोज जो हुआ उसका परिणाम क्या हुआ, उसका रिजल्ट क्या हुआ, उससे क्या-क्या प्रभाव पड़े, उसके बारे में हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन सा अच्छा प्रभाव पड़ा और कौन-कौन सा बुरा प्रभाव पड़ा और किसके लिए बुरा हुआ, इसके बारे में हम लोग बहुत ही अच्छे से डिटेल से पढ़ने वाले बच्चों, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं। और हाँ, शुरुआत करने से पहले, पहले बच्चों एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पे आप न्यू हैं, पहली बार मेरे वीडियोज़ को देख रहे हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी होगा, वहाँ पे आप बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है, तो आप सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और जब भी हम नया वीडियोज़ डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो इसके लिए बेल आइकन को भी दबा लेना है, ठीक है। और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, यानी कि अगर आप कहीं भी जाइए, कोचिंग में जाइए, ट्यूशन में जाइए, तो अपने दोस्तों को, अपने क्लासमेट को इस चैनल के बारे में, इस वीडियोज़ के बारे में ज़रूर बताइएगा, जिनसे उनको भी क्या हो सके, फ़ायदा हो सके, ठीक है बच्चों। तो आइए शुरुआत करते हैं और हम लोग पढ़ते हैं कि भौगोलिक खोज जो हुआ उसके क्या-क्या परिणाम हुए, ठीक है। और बच्चों आ-, आप हम ये मान करके चल रहे हैं कि मेरा जो ये इस चैप्टर का तीन वीडियो है उसको आपने देख लिया होगा, ठीक है। तो भौगोलिक खोज आप लोगों को पता होगा कि क्या होगा, क्या होता है कि एक नए नए क्षेत्रों की जो यूरोपियन कंट्रीज थे वो क्या कर रहे थे, खोज कर रहे थे, उसी को हम लोगों ने क्या बोला है, भौगोलिक खोज बोला है, ठीक है। अब देखो क्या करें कि इसका काफ़ी दूरगामी और महत्वपूर्ण परिणाम साबित हुआ। क्या हुआ कि इसका जो परिणाम था वो काफ़ी दूरगामी था और महत्वपूर्ण था। अब ये दूरगामी और महत्वपूर्ण इसको हम कैसे बोलेंगे, इसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं बच्चों, ठीक है ना। तो क्या किया था कि इस घटना ने पहली बार लोगों को संसार के एक विस्तृत भूखंड से परिचित करवाया था और विश्व को एक दूसरे के संपर्क में लाया था, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में बच्चों हम लोग पिछले वीडियो में पढ़े थे और ये भी देखा था कि जो भौगोलिक खोज था उसका व्यापार और वाणिज्य पे क्या-क्या प्रभाव पड़ा था बच्चों, इसके बारे में हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ा है, ठीक है। अब ये जो वीडियो होगा बच्चों इसमें हम लोग जो दूसरा प्रभाव था भौगोलिक खोजों का वो था औपनिवेशिक साम्राज्यों का विकास हुआ था। और हम लोग समझे थे पिछले वीडियो में क्या कि औपनिवेशिक साम्राज्य का मतलब क्या होता है, ठीक है ना। औपनिवेशिक शक्ति किसको बोलते हैं, उपनिवेश किसको बोलते हैं। अगर बात करें कि इंग्लैंड जो था वो भारत के ऊपर कब्जा किए हुए था, तो भारत क्या कहलाएगा, इंग्लैंड का उपनिवेश कहलाएगा। और इंग्लैंड को हम क्या बोल सकते हैं, औपनिवेशिक शक्ति बिल्कुल बोल सकते हैं, क्योंकि इंग्लैंड जो था वो इंडिया को क्या बनाए हुए था, अपना उपनिवेश बनाए हुए था। और हम लोग पिछले वीडियो में ये भी जान चुके हैं कि औपनिवेश उपनिवेश किसे कहते हैं, औपनिवेशिक शक्ति का मतलब क्या होता है। तो अगर आपने अभी तक भी चैनल को नहीं, उस वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ जा करके पहले उस वीडियोस को देख लीजिए और तब इस वीडियो को देखेगा तो और भी जो चीज़ें हैं वो आसानी से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। अब हमें पढ़ना था बच्चों, तीसरे पॉइंट से हमें पढ़ना था। तो तीसरा पॉइंट क्या है कि वाणिज्यवाद का विकास हुआ, यानी कि नए नए भौगोलिक खोजों से क्या हुआ बच्चों की वाणिज्यवाद का विकास हुआ। अब बात करें बच्चों की वाणिज्यवाद का मतलब क्या होता है, तो देखो बच्चों क्या करें कि नए नए देशों की खोज तथा व्यापार के वैश्विक विस्तार के फलस्वरूप, यानी कि नए नए देशों का क्या हो रहा था, खोज हो रहा था, साथ ही साथ वैश्विक व्यापार का क्या हो रहा था, विस्तार हो रहा था। वैश्विक व्यापार कहने का मतलब क्या हुआ कि विश्व में अलग अलग क्षेत्रों में क्या हो रहा था, व्यापारिक गतिविधि बढ़ गई थी, नए नए क्षेत्रों की खोज हो रहा था, वहां से सामान ला करके जो व्यापारी थे वो क्या कर रहे थे, यूरोपीय मार्केट में बेच रहे थे। इससे क्या हुआ बच्चों की आधुनिक पूंजीवाद का जन्म हुआ। इससे क्या हो गया कि जब व्यापार बढ़ा तो वहाँ पे आधुनिक पूंजीवाद का जन्म हो गया। अब बात करें बच्चों, एक नया यहाँ पे टर्म आया है पूंजीवाद, तो हम लोग जानेंगे कि पूंजीवाद का मतलब क्या होता है। तो जैसा कि बच्चों आपको पता होगा, पूंजी का मतलब क्या होता है, इंग्लिश में इसको कैपिटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इंग्लिश में इसको कैपिटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कैपिटल। कैपिटल का मतलब क्या होता है, पूंजी, ठीक है। इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं बच्चों, कैपिटल। तो कैपिटल का मतलब क्या होता है, पूंजी। यानी कि वैसी व्यवस्था जिसमें पूंजी का बहुत बड़ा योगदान हो, यानी कि सारी चीज़ों के ऊपर पूंजीपतियों का कंट्रोल हो, तो उस व्यवस्था को क्या बोलते हैं बच्चों, पूंजीवाद बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पूंजीवाद। जिसमें पूंजीपतियों का बोलबाला हो, उस व्यवस्था को क्या बोलते हैं, पूंजीवादी व्यवस्था बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, पूंजीवादी व्यवस्था, जिसमें सारी चीज़ों का जो निर्णय है ये पूंजीपति लेते हैं कि कितना सामान बनाना है, क्या सामान बनाना है, किस चीज़ का व्यापार होगा, कैसा नियम कानून रहेगा, इन सारी चीज़ों का जो निर्णय हो बच्चों कौन लेते हैं, पूंजीपति लेते हैं। तो इस प्रकार की जो व्यवस्था होती है उसको क्या बोलते हैं, पूंजीवादी व्यवस्था बोलते हैं। तो जब नए नए व्यापार का, नए नए क्षेत्रों की खोज हो रहा था और वैश्विक व्यापार का विस्तार हो रहा था, यानी कि विश्व में जो व्यापार है वो बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ रहा था, तो उस स्थिति से किस चीज़ का जन्म होता है बच्चों, पूंजीवाद का जन्म होता है। अब पूंजीवाद का जन्म कैसे होगा, क्योंकि जब व्यापार होगा, व्यापार बढ़ेगा तो लोगों के पास, जो व्यापारी है उनके पास पूंजी आएगा, पैसा आएगा। अब जब पैसा आएगा तो यही लोग सारी चीज़ों का निर्धारण करने लगेंगे कि नियम कैसा होना चाहिए, क्या होना चाहिए, लोगों के लिए क्या, किन किन चीज़ों का प्रोडक्शन होगा, कहाँ से आयात होगा, कहाँ से निर्यात होगा, इन सारी चीज़ों का जो निर्णय है वो कौन लेने लगे थे, पूंजीपति लेने लगे थे। इस आर्थिक व्यवस्था में बुलियन की महत्ता बढ़ी। सोने की महत्ता ने यूरोपीय देशों का ध्यान इस ओर आकृष्ट किया तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सोने एवं चांदी की लूट हुई, साथ ही साथ इसका भंडारण भी किया जाने लगा। और इन भंडारों की प्राप्ति में स्पेन जो था वो सबसे क्या था, अग्रणी था, यानी कि सोने के भंडारण करने में स्पेन जो था वो क्या था, सबसे आगे था। अगर बात करें बच्चों की चौथा क्या प्रभाव पड़ा तो धर्म, ईसाई धर्म एवं पश्चिमी सभ्यता का प्रसार हुआ। अब क्या हम कैसे बोल सकते हैं कि ईसाई धर्म और पश्चिमी सभ्यता का प्रसार हुआ? तो जैसा कि बच्चों हम लोग पढ़े पिछले पढ़े पहले पढ़ भी चुके हैं कि भौगोलिक खोजों ने यूरोपीय देशों की सभ्यता, संस्कृति, धर्म और साहित्य का प्रचार प्रसार किया। यानी कि हम लोग जानते थे कि यूरोप में ज़्यादातर जो लोग होते थे वो किस किस धर्म को फॉलो करते थे, कि ईसाई धर्म को फॉलो करते थे, ईसाई धर्म मानने वाले थे। तो ये लोग जहाँ भी जाते थे, नए नए क्षेत्रों की जब ये लोग खोज करते थे, जैसे अमेरिका हो गया, अफ्रीका के बहुत सारे ऐसे देश हो गए, तो या फिर इंडिया में ही ये लोग आए, तो इंडिया में भी इन लोगों ने क्या किया, हिंदुओं को ईसाई बनाना शुरू किया, ठीक है ना, उनको क्रिश्चियन बनाना शुरू कर दिया। तो ये जो था, ये लोग क्या करते थे, अपने संस्कृति, धर्म और साहित्य का प्रचार प्रसार किया, ठीक है बच्चों। अब देखो क्या करें कि धर्म युद्धों की असफलता के कारण ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार धीमा पड़ गया था और नए भौगोलिक खोजों ने इनमें प्राण डाल दिया। ईसाई धर्म प्रचारों ने अफ्रीका, एशिया तथा अमेरिका के दुर्गम स्थलों में जाकर अपना धर्म प्रचार प्रसार किया, परंतु इसका नकारात्मक प्रभाव यह पड़ा कि इन क्षेत्रों में धन का लालच देकर उन एवं जबरन धर्मांतरण एवं सांस्कृतिक अतिक्रमण किया गया और इसका विरोध भी हुआ। दूसरी तरफ धर्म के व्यापक प्रसार ने चर्च की प्रभुसत्ता को क्या किया, कम किया। अब देखो बच्चों, यहाँ पे कुछ बातें समझने लायक है। अब कौन-कौन सी बातें समझने लायक है उसको देख लेते हैं। तो देखो बच्चों, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो ज़्यादातर जो यूरोपियन कंट्रीज थे वो किस धर्म को फॉलो करते थे, ईसाई धर्म को फॉलो करते थे। तो ये जहाँ भी जाते थे, जिन जिन नए क्षेत्रों में जाते थे, खास करके अफ्रीका, एशिया और अमेरिका वाला जो क्षेत्र था, यहाँ पे जब ये लोग गए तो अपने धर्म के बारे में लोगों को बताया, लोगों को जागरूक किया और लोगों को क्या बना दिया, ईसाई बना दिया। कहा कि आप लोग ईसा मसीह की पूजा कीजिए, ठीक है ना। अब देखो क्या हुआ, इसका नकारात्मक प्रभाव यह पड़ा, क्या प्रभाव कि इन क्षेत्रों में धन का लालच देकर एवं जबरन धर्मांतरण एवं सांस्कृतिक अतिक्रमण किया गया। इन, इन लोगों ने क्या किया कि जो भोले भाले लोग थे, जो नए नए क्षेत्रों की जब इन लोगों ने पता लगाया कि वहाँ पे जो लोग रह रहे थे, तो उन लोगों को इन लोग क्या किया, जबरन धर्म पर धर्मांतरण करवाया। धर्मांतरण कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए पहले से कोई व्यक्ति जिस धर्म को फॉलो कर रहा है उस धर्म को छोड़ करके किसी नए धर्म को जब वो अपनाता है तो उस व्यवस्था को क्या बोलते हैं, धर्मांतरण बोलते हैं, ठीक है ना। एवं सांस्कृतिक अतिक्रमण किया गया और इसका विरोध भी हुआ। तो जो मतलब जो मान लीजिए वहाँ के जो मूल निवासी थे, जिन लोगों को क्या किया जा रहा था, धर्मांतरण करके ईसाई बनाया जा रहा था, तो उन्हीं में से मान लीजिए कोई जागरूक व्यक्ति होगा, पढ़ा लिखा व्यक्ति होगा, समझदार होगा, तो वो इन चीज़ों का क्या किया, विरोध किया। दूसरी तरफ धर्म के व्यापक प्रसार ने चर्च की प्रभुसत्ता को क्या कर दिया था, कम कर दिया था। भौगोलिक खोजों के कारण भौगोलिक खोजों के कारण बच्चों अगर बात किए तो हुई ज्ञान में वृद्धि से तत्कालीन धर्म के विषय में कई प्रश्न उठ खड़े हुए और धर्म को भी तर्क की कसौटी पर कसा जाने लगा। यानी कि अब धर्म भी होना चाहिए तो कैसा होना चाहिए, क्या लोगों के फायदे के लिए है कि नहीं है, इन सारी चीज़ों के ऊपर प्रश्न जो है वो बच्चों उठाया जाने लगा, जिसने धर्म सुधार आंदोलन की पृष्ठभूमि का निर्माण करवाया। यानी कि अगर देखा जाए तो इसी के कारण क्या हुआ कि धर्म सुधार आंदोलन की पृष्ठभूमि तैयार हुई है। मतलब धर्म में क्या-क्या सुधार होना चाहिए, इसके लिए एक मूवमेंट चला, एक आंदोलन चला, इसी को क्या बोलते हैं, धर्म सुधार आंदोलन। और जब आप भारतीय इतिहास पढ़िएगा, खास करके मॉडर्न हिस्ट्री जब पढ़िएगा, तो उसमें बच्चों आपको धर्म सुधार आंदोलन के बारे में पढ़ना है। यानी कि हिंदू धर्म में भी कुछ कुरीतियाँ थी, उन कुरीतियों को दूर करने के लिए जो, अ, संत लोग थे हिंदू समाज के, उन लोगों ने क्या किया था, धर्म सुधार आंदोलन चलाया था। साथ ही साथ मुस्लिम समाज में भी जो था वो कै-, बहुत सारी ऐसी कुरीतियाँ थी, उन कुरीतियों को दूर करने के लिए भी क्या किया गया था, धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत की गई थी, ठीक है ना, जिसको भक्ति मूवमेंट भी बोलते हैं, भक्ति आंदोलन बोलते हैं, ठीक है ना, भक्ति मूवमेंट, ठीक है। ये भारत में आपको पढ़ने को मिलेगा, ठीक है ना, जब हम लोग पढ़ेंगे आगे जो भारतीय आधुनिक भारत जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें देखने को मिलेगा। अब देखो बच्चों, पांचवा जो प्रभाव पड़ा भौगोलिक खोज का, वो था दास व्यापार का विकास हुआ। अब यहाँ पे बात करेंगे कि दास व्यापार का मतलब क्या होता है। तो देखो बच्चों क्या करा है कि भौगोलिक खोजों के परिणाम स्वरूप विकसित हुए व्यापार वाणिज्य में मानव श्रम की महत्ता ने दास व्यापार को प्रोत्साहित किया। अब बात करें कि ये मतलब मानव श्रम, एक टर्म आया है मानव श्रम, मतलब क्या है, मानव श्रम का मतलब क्या है। देखो बच्चों, जैसे जैसे क्या हो रहा था कि भौगोलिक खोज हुए, उसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, विकसित हुआ व्यापार वाणिज्य, यानी कि व्यापार वाणिज्य क्या हुआ, विकसित हुआ। मतलब लोगों ने क्या किया, ट्रेड करना शुरू कर दिया, एक जगह से दूसरी जगह सामान को लाना ले जाना बेचना शुरू कर दिया। तो इससे क्या हुआ कि लोगों की आवश्यकता पड़ी, ठीक है ना। अगर कोई काम करवाना है, मान लीजिए हमें नील, नील की खेती करवाना है, आप लोग पढ़िएगा नील की खेती के बारे में, तो मान लीजिए जो यूरोपियन है वो यहाँ पे आए, मान लीजिए बि-, उनको बिहार के बारे में या फिर भारत के बारे में पता चला और भारत आए, इन लोगों ने भारत के ऊपर कब्जा कर लिया और वहाँ से इन लोगों ने क्या करवाया, नील की खेती करवाना शुरू किया। तो नील की खेती में कौन करेगा, कोई ना कोई मानव के द्वारा, मजदूरों के द्वारा, द्वारा करवाया जाएगा। तो ये लोग क्या करते थे, जो आदमी होता था उसको खरीद लेते थे और खरीद करके काम करवाते थे। तो ये जो व्यवस्था था बच्चों, इसको क्या, क्या बोलते हैं, दास व्यापार बोलते हैं। जैसे एक और एग्जाम्पल लें तो मान लीजिए, अ, पहले क्या था कि, अ, ख-, खुदान में, खदान में जैसे, अ, कोयले का, जैसे फैक्ट्री किस चीज़ से चलता था, कोयले से चलता था। तो कोयला कहाँ से निकलेगा, खदानों से निकलेगा। तो खदान तो मशीन था नहीं, तो इसके लिए किस क्या चाहिए, मजदूर चाहिए। जैसे केजीएफ के बारे में आप लोग देखे होंगे, क्या था केजीएफ, ठीक है ना, केजीएफ देखे ना मूवी अभी आया हुआ है। तो केजीएफ 1 में भी आप देखिएगा कोलार गोल्ड फील्ड, तो वहाँ पे के से कोलार, जी से गोल्ड और एफ से क्या होता है, फील्ड, यानी कि ये कहाँ पे है, कोलार गोल्ड फील्ड जो है वो बच्चों कर्नाटक में है, ठीक है। यहाँ से सोने की, इसको सोने की खान बोलते हैं, तो इसी के ऊपर ये जो मूवी है वो बनाया गया है। तो आप लोग देखिएगा, जब आप इस मूवी को देखिएगा तो वहाँ पे क्या किया जाता है, ज़बरदस्ती जो मजदूर है उनसे काम लिया जाता है, उनको मार मार के पीट पीट करके जो ज़बरदस्ती उनसे काम लिया जाता था, ठीक है ना। तो वही व्यवस्था जो यूरोपियन जब नए नए क्षेत्रों में गए, जैसे अफ्रीका चले गए, अमेरिका चले गए, तो वहाँ के मूल निवासियों को क्या करते थे ये लोग, उठाते थे, वहाँ पे आदमी ज़्यादा था तो वहाँ से उठाते थे और उनको ला करके कहाँ बेचते थे, जो यूरोपीय व्यापार हो, यूरोपीय जो क्षेत्र है, यूरोपीय देशों में ला करके इनको बेच देते थे और वहाँ से ज़बरदस्ती उनसे काम करवाया जाता था। तो ये जो व्यवस्था था बच्चों, इसको क्या बोलते हैं, दास व्यापार, यानी कि आदमी को खरीद करके दूसरे से बेच देना, यही जो व्यवस्था था उसको क्या बोलते हैं, दास व्यापार बोलते हैं, ठीक है ना बच्चों। अब देखो बच्चों क्या होता था कि जैसे अमेरिका हो गया, अफ्रीका तथा ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को पकड़कर उन्हें यूरोप के बाजारों में बेचा जाना शुरू हुआ और आरंभ में गुलामों का व्यापार व्यक्तिगत स्तर पर था, किंतु सोलहवीं शताब्दी के अंत में इसने बाकायदा व्यापार का रूप धारण कर लिया। इन गुलामों से जंगल काटने, खेती करने, सड़क बनाने, जहाज़ों में ईंधन फेंकने, ईंधन झोंकने आदि जो कठिन कार्य होते थे ये करवाए जाते थे और इन पर अमानवीय बर्बर अत्याचार किए जाते थे, ठीक है ना। इस प्रकार भौगोलिक खोजों का यह नकारात्मक परिणाम था और इसने तथाकथित सभ्य एवं विकसित लोगों द्वारा अविकसित और भोले भाले एवं कमजोर लोगों का शोषण किया जाने लगा, ठीक है ना। तो ये जो व्यवस्था थी बच्चों की, लोगों को एक जगह से दूसरी जगह खरीद करके ले जाना और बेच देना। जैसे आप एक, एक देश का नाम सुने होंगे, उस देश का नाम है मॉरिशस। मॉरिशस का आप लोग नाम जरूर सुने होंगे, ठीक है ना। मॉरिशस जो देश है वहाँ पे आपको बहुत बड़ी मात्रा में बिहारी कौन देखने को मिलेंगे, बिहारी देखने को मिलेंगे। तो आप लोग बिहारी क्यों हैं वहाँ पे? वहाँ पे ज़्यादातर जो भाषा बोली जाती है वो भोजपुरी बोली जाती है। अब भोजपुरी क्यों बोली जाती है? क्योंकि बच्चों आप लोग जानते हैं कि मॉरिशस पे भी किसका अधिकार था, अंग्रेजों का अधिकार था। तो जब मॉरिशस पे ये लोग जो थे, अंग्रेज जो थे, वो बिहार से, बंगाल से, उत्तर प्रदेश से लोगों को खरीद खरीद करके, पकड़ पकड़ करके कहाँ ले जाते थे, मॉरिशस। और मॉरिशस में ले जाकर के उनसे काम करवाते थे। तो वहीं पे जो लोग यहाँ बिहार से, उत्तर प्रदेश, बंगाल से गए, वहीं वहीं पे रह गए काम करते करते, वहीं पे अपना परिवार बसा लिया। तो वो आज जब मॉरिशस क्या हो गया, इंडिपेंडेंट हुआ ब्रिटिशों से, तो वहाँ पे ज़्यादातर लोग कौन देखने को मिलते हैं, बिहारी देखने को मिलते हैं। और यही क्यों देखने को मिलते हैं, क्योंकि यही जो व्यवस्था है दास व्यवस्था, इसी के कारण ये सब कुछ हुआ था, ठीक है। अब देखो बच्चों आगे हम लोग पढ़ते हैं छठा जो क्या प्रभाव पड़ा, तो भ्रांतियों का अंत एवं भौगोलिक ज्ञान में वृद्धि हुआ। अब ये भ्रांतियों का अंत और भौगोलिक ज्ञान में वृद्धि का क्या मतलब है, तो देखो बच्चों क्या करा है कि भौगोलिक खोजों ने भौगोलिक ज्ञान के संदर्भ में व्याप्त भ्रांतियों को तोड़ने का कार्य किया। अब हम लोग जानते थे बच्चों, हम लोगों ने पढ़ा भी था, क्या पढ़ा था कि जो पहले के लोग होते थे वो क्या मानते थे कि पृथ्वी जो है वो कैसी है, चपटी है। पृथ्वी कैसी है, चपटी है, और समुद्र जो है वो क्या है, उसका पानी नीचे गिरता है, ऐसे गिरता है। और लोग समुद्र में जहाज से ज़्यादा दूरी तक नहीं जाते थे। क्यों नहीं जाते थे? क्योंकि अगर मान लीजिए यहाँ से हम आगे आगे गए और ये अनंत में चले जाएंगे, कुछ इस प्रकार का उन लोगों का सोच था। वो लोग मानते थे कि पृथ्वी कैसी है, चपटी है। लेकिन बच्चों जब पृथ्वी का चक्कर लगाया गया मैगलन के द्वारा, तो उसने बताया कि अरे बुड़बक, ऐसा नहीं है, मतलब अगर आप घूमिएगा तो सभी जगह घूम करके एक ही जगह पहुंच जाइएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि पृथ्वी जो है वो क्या है, गोल है। पृथ्वी कैसी है, गोल है, और कोई भी व्यक्ति समुद्र में अगर एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो वो अनंत में विलीन नहीं हो सकता है। इसके बारे में बताया। तो जब लोग नए नए एक जगह से दूसरी जगह गए तो नए नए भौगोलिक खोजों के बारे में उनको पता चला, इससे उनका क्या बढ़ा, नॉलेज बढ़ा। और इससे चर्च द्वारा प्रसारित जो अवधारणा था उस पर उंगली उठने लगी और कालांतर में यह यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन का कारण बना। और नए गोलार्धों के आविष्कार से यूरोप में क्षुद्रता और दुनिया के महत्ता की अभूतपूर्व जानकारी ने मनुष्यों को नए नए आविष्कारों के रास्ते पर खड़ा कर दिया। और इसका संदेश स्पेनिश सिक्के जो है सामने और भी है से स्पष्ट होता है, ठीक है ना। अब देखो बच्चों क्या करें कि बढ़े हुए समुद्री गतिविधियों ने समुद्री यात्राओं में उपयोगी विभिन्न उपकरणों जैसे कि नक्शे हो गया, कंपास हो गया, नक्षत्र प्रणाली आदि के विकसित होने पर होने का अवसर प्रदान किया और इससे संबंधित विद्वानों एवं पेशेवर वैज्ञानिकों के वर्ग का जन्म हुआ। और कालांतर में इसी वर्ग ने पुनर्जागरण में अपनी जो भूमिका है वो महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। यानी कि लोगों को जागरूक करने के लिए, लोगों को चर्च के जो दुष्प्रभाव थे, जो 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 झूठे मतलब नॉलेज थे, उनसे उनको बचाया और लोगों में एक नई प्रकार की सोच विकसित की, जिसको हम क्या बोलते हैं, पुनर्जागरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, पुनर्जागरण। अब देखो सातवां अगर परिणाम, अन्य परिणाम के रूप में देखा जाए कि भौगोलिक खोजों के कारण और कौन-कौन से परिणाम हुए बच्चों, तो आप लोग देखिएगा कि भौगोलिक खोजों से विभिन्न प्रकार के नवीन फसलों का अंतर महाद्वीपीय आदान प्रदान हुआ। इसका मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए अफ्रीका महादेश में जो फल उगाया जाता था, जैसे मान लीजिए ये अफ्रीका है और ये है एशिया, जब यूरोपियन अफ्रीका गए और अफ्रीका में जो कुछ फल था, फसल था, उसको उठा करके लाए कहाँ पे, एशिया में, और एशिया में ला करके बो दिए। तो एक तरीके से देखा जाए, और एशिया में जो फसल था अफ्रीका में नहीं था, तो ये एशिया से इसका बीज उठा करके कहाँ ले चले गए, अफ्रीका में, और अफ्रीका में ले जा करके इसको बो दिए। तो इस प्रकार से जो फसलों का क्या हुआ बच्चों, अंतर महाद्वीपीय आदान प्रदान हुआ। जैसे अगर एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाए बच्चों, तो यूरोप में कहवा, चाय, गन्ना, मक्का, आलू, तंबाकू, नील आदि वस्तुएं, नवीन वस्तुओं का प्रवेश हुआ तथा यूरोप के माध्यम से चाय, कॉफी, तंबाकू, आलू का भारत जैसे देशों में क्या हुआ, आगमन हुआ। और भारत भारत भारतीय फसल जैसे आम हो गया, गन्ना आदि का दूसरे क्षेत्रों में गया। तो इस प्रकार से देख सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि भौगोलिक खोजों ने विश्व में की एक नई रूपरेखा सामने लाई और विचारों में परिवर्तन आया तथा वैज्ञानिक विचारों की मान्यताएं मिली। धार्मिक अंधविश्वास टूटने लगे और दूसरी तरफ नए क्षेत्रों के अन्वेषणों तथा नवीन मार्गों के खोज के फलस्वरूप जो अगर कहा जाए तो वाणिज्य और साम्राज्यवाद का विकास हुआ और इससे दुनिया का यूरोपीयकरण कर दिया। इससे दुनिया का क्या हो गया, यूरोपीयकरण हो गया। अब बात करें कि यूरोपीयकरण करने का मतलब क्या हुआ कि पूरे दुनिया में किसका प्रभाव हो गया बच्चों, तो यूरोपीय कंट्रीज का प्रभाव हो गया, ठीक है ना, इसीलिए इसको बोलते हैं यूरोपीयकरण। जैसे अगर उनको भारत से, भारत के बारे में नए मार्गों के बारे में पता चला, नए समुद्री मार्गों के बारे में पता चला, तो वो लोग भर भर करके भारत में आए और भारत में यहाँ के जो लोकल राजा थे उनको हरा करके यहाँ के क्षेत्रों के ऊपर कब्जा कर लिया। तो एक तरीके से हम नहीं बोल सकते हैं कि ये क्या कर दिया, भारत का यूरोपीयकरण कर दिया, ठीक है बच्चों। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे बच्चों इस चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन आंसर्स हैं उन सभी को कंप्लीट करेंगे, ठीक है बच्चों। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ बच्चों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।